आपकी स्ट्रीम से एक फाइदा हो रहा पुब्लिक को बड़ा जी हरी भाई वेलकम दिदे स्ट्रीम भाई कैसे हैं आप माइक एंट्ट करिए सर्व आप लोग कैसे हैं आप अजब अब लोग बढ़ी आए अपके माइक से कुछ रहा रहा है पीछे से इन नहीं नहीं प्रक्रिक करता हूं इदर से भाई अब बोलें खोले माइक अब नहीं आएगा जितने आया मैंने सब को है किया हुए जी जी एरी भाई जी मैं ये कहना चाह रहा था कि तो उस वक्त साहिल को साथ धंकी मिली थी या पता नहीं क्या तो मैंने उन्हें कहा था कि उन्होंने अपने सारे जो वीडियोज हैं वो डिलिट कर दिये थे हैं तो मैं उनके चैनल पर जाके उनसे यही कहा था कि आप जो है अब इंटरफेथ हार्मोनी का सुरू कीजिए या फिर आप ऐसा कीजिए कि इंटरफेथ हार्मोनी नहीं करेंगे तो आप कहीं जो है मतब तूर पर जाए जैसे नौमेडिक सुगा मैं इस तरह के साब उनसे सीख यानौ मेडिकर हैं और पूरी दुनिया को दिखाएं तो मैंने बखायता मैं गया था और सायत उस्वक पाकिस्तान में बैंड हो गया था उसका चैनल तो मैंने एक दफ़ा उनके चैनल पर गया हूँ और मैं मुफ्ती फजल हमदर्थ के चैनल से भी कई वार अपील किया हू अपने हिंदू भाईयों से कि आप ex-muslim के चैनल पर णाजाएं और मुसलिम भाईयों से भी अपील किया कि आप जो मतलब एक्स हिंदू हैं उनके चैनल परणा जाएं जैसे एक्स हिंदू कुछ गुद्दिस्ट भी हैं जिनका चैनल है और भी हैं तो दोनों एक दूसरे कि क्योंकि हर कोई जो है इनसान को चाहिए कि पीस और कॉमन टम्स पर आना चाहिए मैं इसके सपोर्प, मैं इसको मानता हूं, support करता हूं और अल्ला स्वान अभ टाला ने भी कुरान में फर्माया है कि कुराने जो ग्रंथ वाले हैं वो सभी कॉमन टम्स पर आएं और वेद में भी आया है, एक सोईकानमेवा सुथ में, रिगवेद के दस्मियाद द्या में, समानों मंतर समीती, समाने इवा समाने नहविशा जुहो में, ठीक है, तो मैं कॉमेंटों से बिलिप करता हूँ, मैंने वहाँ पे भी कहा था, और उस चैनल के मादम से मैंने सभी हि उसे तब भी रिक्वेश्ट किया था, आज भी रिक्वेश्ट करता हूँ, कि आप नवी सल्लेल्ला अलेवा सलम्, या हजरतीजा अलेह सलम्, या को भी हो, आप किसी को गाली ना दें, क्योंकि सनातन धर्म में गाली देने की इजाज़त नहीं दी गई है, कहा गया है कि गा सनातनी नहीं है, सनातन धर्म के इसाब से आप नरक का दर्वासा खुल रहे हैं, यू सुड़न्ट एब्यूस एनीवन, और इस पेसलिए जो रिस्पेक्टेटेड हैं उनको आपको करना ही नहीं है, तो किसी को भी आपको अब्यूज नहीं करना है, अगर आप किसी को अब् रखुर्म कुरान के नुसर आप वो हिंसा कर रहें और उस हिसाब से आप जहन्म में नरक में जाएए। इसलिए हिंसा ना करें ना गालियां दें ना चुगली करें न अपसेंटी में न विसलशन की या किसी की बुराए़ करें क्योंकि सनातन धर्म इसकी उजाज़त आपको नहीं देता है सनातन धर्म आपसे कहता है कि अगर आप पीस बना सकते हैं तो बनाइए नहीं तो फिर आप अपने काम से मतलब रखे वो अपने काम से मतलब रखे और कुरान में भी आया कि लकुम दीन, लकुम वलिया दीन तो सुरह अलकाफ्रियों में भी आल्ला ने फर्मा दिया है तो हर धर्म जब ये कह रहा है तो जिससे टेंसन बढ़े चाहिए वो गोधी मीडिया हो कोई भी कर रहा हूँ गोधी मीडिया के भी कमेंड बॉक्स में करता हूँ लेकिन वो लोग सुनते हैं तो बड़े मतलब बड़े लोग हैं क्या बोलेंगे तो कोशिज हम लोग का यही रहता है कि कम से कम जो है न देश में पीश फ्याले मैं सेंभाई को बड़े दिमाट से वाज करता हूँ मैं बहुत पहले से वाज कर रहा था मैं दुबारा स्ट्रेस दे कर इसको एक क्वेस्टन के तौर पर रखना चाता हूँ और इस पर चाता हूँ आपकी बात लेकर पिर आगे बड़ें आप मुझे यह बताएं कि आपने भी अब्जर्व किया है यह यह सरफ हमारा इलूजन है यह बहुत सारे जो मतलब हमारे हिंदू भाई है वो थोड़ा सा डावर्ट हो गया है और जो आपसी लड़ाए उनको किसी मुस्लिम से होगी या किसी क्रिस्टन से होगी तो उसको वो रिलिजियन में आकर के यह कर रहे हैं और थोड़ा जो पॉलिटिक्स से जो परभावी थे हैं वो भी उधर चले जा रहे हैं मैं उनसे यह रिक्वेस्ट करूँगा कि किसी के रिलिजियन पे आप यह न करें क्योंकि ये सबसे गलत बात है कि आप किसी के religion पे attack कर रहे हैं और Hindu भायक तो कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि ये अहिंसा नहीं हिंसा है किसी के धर्म पे attack नहीं करें कि ये हिंसा है और आप नरक का दरवाजा खोल रहे हैं Please बिल्कुल ना करें मैंने पहले भी कहा ता ऐसे Hindu जीस तरीके काम करते है वो राक्षस हैं और आज भी कहूंगा ये राक्षस परविति वाला काम है अगर आपको करना है तो एक अलग तरीके का debate होता है उस तरीके का debate में चाहिए आपको बात करना है अगर आपको convert हो ना इसलाम में, इसायत में, आप convert हो जाएं या अगर आपको उनसे debate करके उनको convert करना है तो वो आप दोनों की दर्वियान का मामला है पर मेरे अनुसाथ common terms पे रहना चाहिए नय conversion कर किसी को कभी तला नहीं दिया है और ना भारतिय सम्विधान किसी को force भी करती है और नहीं कुरान या वेद force करता है कुरान में भी आया, सुरह अलबकरा में आयत नमर दोस्ते चपन में ला इक्राफिद दीन की दीन के मामले में कोई जोर जबरदस्ती नहीं तो मैं कहूंगा आप लोग हिंदु भाईयों से कि आप प्लीज ऐसा नहीं कहें कि इसलाम में जोर जबरदस्ती है या कुछ भी है आपको पहले तो इसलाम से लेना देना ही नहीं रखना जा अगर आपको जानना है तो अच्छी चीज़ें जानें और अच्छी चीज़ें जानने से आपका मानसिक विकास होगा अगर आप बुराई करेंगे नफरत करेंगे सनातन धर्म कहता है आप दुन्यावी जिंद्गी में पिशडए और आखरत में पिशडएंगे यह सनातन धर्म कहते हैं ये गलत कर्म हैं, तो मैं अपील करता हूँ, बार बार अपील करूँगा, प्लीज मेरे सनातनी भाईयों, आप प्लीज ऐसा न करें, क्योंकि आपकी वज़े से जो लोग वहां जा रहे हैं, आज रंग रसिया राम लिखावा आया है, कल जो है ये आएगा, और प्लीज मैं त कि नितिम भी कहा गया है, कि आप ना, क्या कहते हैं, आप ब्याज हूझ न लें, मतलब in ZaOOझ ना लें, और न Rayyaan को दिया है, महाजन जयो है लेते देते हैं, महाजन को इसका अदिकार हैं, बाकि सब को मना कर दिया गया है, और हम इसको और बढ़र रहे हैं से कह दिया कि व stab ब्याज लेना देना ही नहीं है और जो ब्याज लेते देते हैं उसके खिलाप जो है जंग का एलान भी किया बहुत सारी अच्छी बाते हैं इसलाम में तो आपको एक्सेप करना चाहिए क्योंकि हमारे धर में भी कहा गया है आनो भदरह करता वो यंतु विश्वत है जहां कही से भी मिले उसे ग्रहन करना चाहिए चारों तरफ से अच्छे ग्यान है क्या बात क्या बात करना चाता हूं हरी बाई जितनी प्यारी आपने बात की है एक मिनटा कुछ नए लोग जुड़े हैं हरी ओम तत्त जी है नमस्ते जी बोलियो है अगे एक है अनक आप अन्मुट कीजिया है कि एक वेक राइव अगरवी इनको बताते हैं अच्छे से ट्यक्वाइश्टीवन आविनको दिखाते चोड़ा थाइंक कुराण की अच्छा ये भाई तो कुराण में कंच्यूजन मान चुके हैं अभी कहां रहे इनके बाद अल्ला तो कुछ कंच्यूजेग अगर यह वर्ट टुवर्ड होगा न तो बहुत मज़ा आएगा बतला अब जी तोड़ा बड़ा कर दीजे मुझे भी दीखे मैं तोड़ा देख नहीं पा रहा हूं ने तो मैं आपको स्क्रीनशोट में जो क्या वर्ट टुवर्ड वाला इनका अभी पूरा पॉपट हो गया देखो कैसे है हाँ हाँ एंड शाइनिंग मून और सही इल्टरनेशनल में पास एक प्रमान है एक नटा मैं देखता हूं देखिए यह जलाक ट्रांसलेशन है मून तो इल्लुमिनेटिंग नहीं है और अल्ला ताला अल्ला शुवाना त इसा गलती कभी नहीं कर सकते हैं वह जानते थे अच्छा मुनीरन इसका अर्थ बताइए जड़ा बहुत आर ट्रांसलेशन की बात करने यह अच्छा कुरान डाट कॉम गलत बोल रहा है इसमें कोई बात नहीं है यह हो सकता कि अल्ला व्ला ने उस दोर के लिए समसे थे कि मून लाइब देता है तुसके भियान में रखते बोलें तो फिर आप स्थे टांसलेशन बताइए ना कौन सा है सही इंटरनेशनल का है यह ने कि मैं सही इंटरनेशनल बताता हूं आप यूसूफ अली को अछिनतर्यों प्रिशोफ का यह distintos आप कर्लािये अजिए अरे अजिए जटे फी तीडि ओसे फ्लाइब गरेट में इस्थे जयूफ दो क्लाइब है मून क्या होते हैं लुमिनेश अब बताओ आप में ओ लुमिनेश बड़िये लेकि बाद बड़ियर लेकंड रहा हूं क्या समथ ऑप्तास लुमिने क्या है लोगों को वांच करता है। इसलिए कि आट रहे हैं तुम्हारी फिर I anticale अक्ता मुंता क्व 예र लौं की बढ़ियाद सब्संतरर ने एक मिनेट एक मिनट मैं यह कह रहा था कि हरिवम तच्छत ने यह तर्क सुनाए साथ से यह इसलामी जो होते पाकिस्टोनी अभुजर रिस्पॉंड यह सबसे लगता है सीखा है तो मैं एक चीज पूछा था अगर वो हिस्टारिक बुक है और उस समय के लोगों को कुछ पता नहीं था तो यह आर प्यामत तक उसको मानने के लिए क्यों कहा गया आज उसको छोड़के आज विज्जान के और क्यों नहीं आपा रहे हैं मुझे इदर उदर की बात ही नहीं क्योंकि समय आप बहुत ले चुके हैं अब सीधा बात बोलिए कि कुरान के अंदर इलोजिकल बात है या नहीं और उसे नकारना चाहिए या नहीं कि अंदर कोई लोजिकल बात नहीं और आपने जो मुझे दिखाया है वो कंफूजन कंट्राडिक्शन उस पर हम देर बार करेंगे लेकिन देखे कुरान के अंदर कुछ भी गल्ती नहीं है कुरान हर बात सही कहता है और देखे कुरान अदमी गलत है तो अदमी गलत कर सकता है तो पर से ट्रांसलेशन कौन सा लाई फिर बात करेंगे अच्छी जाकिर नायक ने यह बोला है कि साई इंटर नाशनल का ट्रांसलेशन एकदम अथेंटिक है मैं दिखा सकता हूँ अब भी दिखा सकता हूँ मैं अरे ये कुछ नहीं जानता है इस समय भी रथ कर रहा है बढ़े ने दिखाँ क्या जाकिर नायक नहीं बोला है एक मिनिट एक मिनिट बहुत आपके जो जाकर नाइक साहां पे उनी नहीं बोलाए कि सही इंटर्जनाशनल का ट्रांसलेशन एक दम करेक्ट है पीछे पैनल में दो जने और हैं आप ऐसा करिया हमें सनातनी आरे को बैकिस्टेज कर दीजिए उन दू को जोड़ दीजे पैनल लिस्टों को आज दू नहीं लोगे एक बिरोजगार इंडियन यह तो आज इसका सही टर्नाशन दिखा कर जाएंगे या मान के जाएंगी कि कुरान जो ही लोग्ले क्या तो इसको मानते हो क्या उसको मानते हो क्या है और यह भी देखिए और और वह पन कीजित ना संजी पन्जी इसका इसका सॉल्ड इसका सॉल्ड कि दिखाता है मैं देखी ले तो सही इंटरनेशनल से अलगी है क्या दिखाते हैं देखते हैं अब जाकर जाकर ना इस इंटरनेशनल को मानता है यह किस खेट के मुझे लिए पता ने अब मतलब जो जो इसलामिक सभी मानते हो वो नहीं मानना है और कौन सा सुरा 2561 सेवेंटीफाइव ट्वेंटीफाइव और किसे प्लेटांगा है क्या बुलाता मैं तो अल्ला का साइन आई यह हूर वाई शिक्स्ट्यून ना यह यह भाग आप कितने मतलब सवालों से भागे हो देखो इससे समय कितना वेर्थ हो गया हमारा एक एक पे अगर आते हैं आप वहां पर अगर वह ऑगर वह आज़ेक्टिव होगा तब मानेगे कि हां कुरान में वो गल्ती है तो आप और कुरान कार्पास कुरान.com खो लिए तब मैं अरे यह क्या है पर यह तुम यह रया अरे आरे वाज जी आ वह फोगा हुआ है कॉर्पास कुरान को पाम जाई है क्या दिया है उसके बारे में शाइनिंग जो मीनिंग है वहां पर वर्ड जो मुनीर जो आप क्या बोल रहे हैं तो वह वर्ड क्या है वहां पर एड़ेक्टिव है क्या ही है शाइनिंग एंड़ मून शाइनिंग अच्छा यह नाउन है ना तो दो नाउन लगाता रहा है मून और शाइनिंग इसका क्या अरत करते हो बताओ यह लिखा है आपकी साइट क्या करते हो इसका अच्छा एक लेंप है एंड़ मून शाइनिंग क्या है यह यह नाउन लग रह अब मुझे खाली है इतना समय वेर्थ गयाब ने हम पहले ही बोल रहे हैं कि हम सही रैशनल से बता रहे है आप को जिद्यासा नहीं है संशाई नहीं है तो आप उत्तर तक पहुंची नहीं सकते लेकिन यहां क्या है कॉनकूलूजन पहले है और तर्क तो दिया ही नहीं कहीं प्रोसीजर में तर्क नहीं है अब कैसे बार सकते हो कि हमारे बन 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 अरे शक और शुवा नहीं कर सकते और जो करता है वो जन्नूम के आग में जलेगा डरा क्यों रहा है फिर अल्ला कह रहा है कि क्या तुम एक पूरा गरंत देखा जाता है आप समझ रहे हो कि आपके उपर भी धक्कन लगा हुआ है जैसा वो लोग तरक नहीं कर पाते हैं नहीं समझ पाते हैं इन सारी चीज़ों को बरांतियों में फस्ते हैं तो क्या आपके उपर भी धक्कन इस प्रकार का है आप समझ रहे हैं मैं तो मैं सीकर हूँ मैं जहां पर भी टूथ मिलेगा जहां बड़ियां बात मिलेगी मैं उसको लेने के लिए रेडी रहता हूँ आप ने आज दिखाया आपने मेरी आँखने खोली मैं आप लोगों का सुक्रिया अदा करूंगा जरा आपने आज हमें दिखाया कि यहां कुराम में ये खामिया है वहां खामिया है मैं मुफ्ती साहब से मिलूंगा इंशालला और पिर मैं आपको जानकारी दूंगा आप इंशालला वे आपको बात चल रही है अल्ला है कि नहीं है अच्छा ये रखिए एक पुस्तक है जिसका नाम है सत्यार्त प्रकाश सत्यार्त प्रकाश आपने अभी पढ़ा नहीं होगा मुझे ऐसा लगता है क्योंकि आप सेकुलरिजम जैसी बाते कर रहे है तो आप ये पुस्तक को जरूर से जरूर पढ़ा है लेकिन जहां तक आपने आरे समाज की बात की तो हमारे बहुत सारे मुस्लिम दोस्त भी मानते ह कि आरे समाज अच्छा है कुछ मुस्लिम दोस्त का भी मानना कि वह हिंदू के बीच अच्छा है और सत्यार्त परकास मैं ने एक दफा थोड़ा सा पढ़ा था मैं प्रेरित हुआ था बट मैं कोसिस करूंगा और मैं चाहूंगा कि सत्यार्त परकास को अगर मुझे पीडिय हाथ है वह मंडन पर है और जब मंडन किया है उसके बाद में खाली चार समुलफ के अंदर समीक्षा किया है उसके अंदर गो इसा नीए हटा दे आप से मैं सवाल कुछता हूँ बताइए जी नहीं अल्ला की आयत सिर्फ अल्ला ही मनसुख कर सकता और कोई नहीं बस यही प्रॉब्लम है हम में और अंदर की हां साइंटिफिक मिश्टिक होगा तो मैं इसको एकसेप्ट करूँगा जिसे मैंने अभी एकसेप्ट किय कि अभी तक मेरी समझ से वहां पे साइंटिफिक मिश्टिक वाकरी लग रही है लेकिन मैं एक डफ़ा जरूर उन लोगों से जो है कंसल्ट करूँगा मुफ्ती मौलाना साहब से जानना चाहूँगा कि इसमें क्या साइंटिफिक मिश्टिक है और क्या है